नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज हम जानेंगे शीतला माता मंदिर जो कि गुरुग्राम में स्थित है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों शीतला माता है वो एक प्रसिद्ध हिंदू देवी है। कौन सी देवी है? हिंदू देवी है और इस इनका प्राचीन काल से ही बहुत अधिक महात्म्य रहा है। स्कंद पुराण के अनुसार शीतला देवी का वाहन है वो गंधर्व बताया गया है। कौन सा वाहन बताया गया है? गंधर्व। और गंधर्व को आप जानते होंगे, गंधर्व किसी को बोल किसको बोलते हैं? जिसको हम गधा बोलते हैं, इसको गंधर्व ही बोला जाता है। तो शीतला माता का जो वाहन है उसको स्कंद पुराण के अनुसार गंधर्व बताया है। यह हाथों में कलश, सूप, मार्जन यानी कि झाड़ू तथा नीम के पत्ते धारण करती है। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट क्या है, इन्हें चेचक आदि रोगों की देवी भी बताया जाता है। <coughs> चेचक का रोगी व्यग्रता से वस्त्र उतार देता है और सूप से रोगी को हवा की जाती है और झाड़ू से चेचक के फोड़े फट जाते हैं और नीम के पत्ते से फोड़ों को सड़ने नहीं देते। रोगी को ठंडा जल है वो प्रिय होता है। तो ये सब चीज़ें इसके बारे में है। और कुछ जान लेते हैं शीतला माता के बारे में। इनका संबंध है किससे है? शक्ति अवतार से। अस्त्र, कलश, सूप, झाड़ू और नीम के पत्ते है। जीवन साथी है शिव। सवारी है क्या? अभी अभी हमने जानी है गंधर्व। स्कंद पुराण में इनकी अर्चना का स्रोत शीतलाष्टक के रूप में प्राप्त होता है। ऐसा माना जाता है कि इस स्रोत की रचना भगवान शंकर ने लोकहित में की थी। और शीतला कष्ट शीतला देवी की महिमा गान करता है, साथ ही उसकी उपासना के लिए भक्तों को प्रेरित करता है। शास्त्रों में भगवती शीतला की वंदना के लिए एक मंत्र भी बताया जाता है जो कि नीचे दिया हुआ है। तो दोस्तों अब कुछ इतिहास जान लेते हैं शीतला माता मंदिर के बारे में। शीतला माता मंदिर है ये क्या है? शीतला माता को गुरु द्रोणाचार्य की पत्नी जिनका नाम था कृपी या कृपई भी बोला जाता था, उनको समर्पित है। गुरु जो शीतला माता का मंदिर है ये गुरु द्रोणाचार्य की पत्नी कृपी या कृपई को समर्पित है, जिन्हें और क्या कहा जाता है, ये ग्रुप डी में भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ललिता भी कहा जाता है। गुरु द्रोणाचार्य की पत्नी कृपी को और क्या कहा जाता है? ललिता कहा जाता है। कृपी जिसे ललिता भी कहा जाता है और बाद में माता शीतला यानी कि दिल्ली के नज़दीक केंद्र शासित प्रदेश के केशोपुर गांव में रहती थी। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो शीतला माता का मंदिर है गुरुग्राम से पहले कहाँ था? तो ये था दिल्ली में केशोपुर गांव में। उनके पति उनके गुरुग्राम आश्रम से रोजाना केशोपुर आते थे।
देख लेते कुछ और इनके बारे में। उसने खुद को बीमार बच्चों की देखभाल के लिए समर्पित किया। विशेष रूप से चेचक से पीड़ित लोगों को लोगों ने माता को स्नेह और सम्मान से बुलाया। उनकी मृत्यु के बाद ग्रामीणों द्वारा उनके सम्मान में एक मंदिर बनाया गया और उन्हें माता शीतला या माता मसाणी यानी कि चेचक की देवी के रूप में याद किया जाने लगा। तो ये इंपॉर्टेंट है। इस शीतला माता को और किस किस नाम से जाना जाता है? माता मसाणी के नाम से भी जानते हैं और चेचक की देवी के नाम से भी जाना जाता है। तो आपसे चेचक की देवी का मंदिर या माता मसाणी का मंदिर पूछा जाए तो वो कहाँ पे है? वो गुरुग्राम में ही है। और यदि ये पूछा जाए कि इस मंदिर की स्थापना कब हुई तो इस मंदिर की स्थापना हुई थी 1650 ईस्वी में। ऐसा कहा जाता है कि तीन सदियों से भी अधिक समय पहले मसाणी माता ने चौधरी सिंहराम उर्फ सिंगाराम को सपने में गांव गुरुग्राम का एक जाट दिखाई दिया। उसने केशोपुर छोड़ने और गुरुग्राम आने की इच्छा व्यक्त की। उसने उसके लिए एक जगह बनाने के लिए बनाया। गुरुग्राम के दक्षिण में द्रोणाचार्य के मंदिर के पास गुरुग्राम भीमकुंड स्थित है और शीतला माता मंदिर गुरुग्राम के उत्तर में स्थित है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है जो गुरुग्राम में शीतला माता का मंदिर है ये किस किसने बनवाया था? एक सिंगाराम नाम का एक जाट था, चौधरी था, उन्होंने ही बनवाया है। किंवदंती यह है कि सिंगा ने देवी को मानी और स्थापित करने के बाद भी अपने दिल की इच्छा के बाद ग्राम गुरुग्राम में केशोपुर के निवासियों ने गुरुग्राम के लोगों के दावों पर विवाद जारी रखा और यह विवाद मुगलों के अधीन झाड़सा की राज्यपाल बेगम समरू के समय में रखा गया था। गुरुग्राम में देवी मसाणी के सामने निर्धारित तरीके से अभिषेक करने के बाद चेचक का शिकार हुआ, उनका बच्चा ठीक हो गया। तब यह स्थापित किया गया था कि देवी ने गुरुग्राम गांव में रहना शुरू कर दिया है। और वर्तमान में वर्तमान मंदिर का निर्माण है वो अठारहवीं शताब्दी में भरतपुर के हिंदू जाट राजा जवाहर सिंह मुगलों पर अपनी जीत की याद में किया था। जो वर्तमान मंदिर है वो कब बनवाया था? अठारहवीं शताब्दी में। और भरत के हिंदू जाट थे जवाहर सिंह मुगल, जवाहर सिंह सॉरी जवाहर सिंह ने मुगलों पर जो अपनी जीत की याद थी उसमें बनाया था, जिनके लिए उन्होंने शीतला माता का आशीर्वाद लिया था। नेक्स्ट देख लेते हैं।